हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब? आपका भाई हाजिर है नई वैकेंसी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है भारत डायनेमिक्स लिमिटेड की तरफ से। बेसिकली जो कंपनी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंटरप्राइजेज यहाँ पर रहने वाला और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर ये काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन कौन अप्लाई कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, कैसे अप्लाई करना है, स्टेप बाय स्टेप पूरा का पूरा प्रोसेस मैं आपको वीडियो के अंदर डिस्कस करूँगा। वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। और हाँ, अगर आप में पेशेंस की कमी है, धैर्य की कमी है, धीरज नहीं है, वीडियो को जल्दी जल्दी देखना है तो आप वीडियो को टू एक्स मोड पे करके देखें ताकि आपका समय बचे। लेकिन वीडियो को पूरा देखें क्योंकि यहाँ पे मैं आपको पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया शुरुआत में बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप कैसे अप्लाई करना है वो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, ठीक है। रही बात एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, ये मैं आपको वीडियो के शुरुआत में अभी बताने वाला हूँ ताकि आप में से किसी का भी टाइम वेस्ट ना हो। जो बच्चा अप्लाई कर पाएगा वो वीडियो को कंटिन्यू करना, और जो अप्लाई नहीं कर सकता, एलिजिबल नहीं है, वो वीडियो को डायरेक्टली स्किप कर सकता है लाइक करने के बाद। और आपकी जो ब्रांच है, जो भी ट्रेड है, वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए ताकि आने वाली जो भी वीडियो रहेगी आपसे रिलेवेंट रहने वाली है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं फटाफट यार एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे 80 अप्रॉक्स यहाँ पे निकाली गई है, ठीक है। प्रोजेक्ट असिस्टेंट यहाँ पे आपका जो पोजीशन रहेगा, सैलरी आपको काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगा। चार साल तक का आपका कॉन्ट्रैक्ट चलने वाला है, क्योंकि यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जॉब है तो आपका चार साल तक का कॉन्ट्रैक्ट चलेगा। पहले तो इनिशियल एक साल चलेगा, फर्दर इसको चार साल तक एक्सटेंड कर दिया जाएगा। टोटल यहाँ पे आपका चार साल तक का कॉन्ट्रैक्ट आपका रहने वाला है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर हम बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन। यहाँ पे अगर आपने आईटीआई किया है, डिप्लोमा किया है, यहाँ फिर अगर आपने यहाँ पे डिग्री कर रखा है, देखिए डिग्री के अंदर भी क्या है मैं आपको बताता हूँ। अगर आपने बीकॉम कर रखा है, ठीक है, बीबीए कर रखा है, कॉमर्स से रिलेटेड डिग्री कर रखा है, सीए कर रखा है, सीएमए कर रखा है, सीडब्ल्यूए कर रखा है, तो आप यहाँ पे डिग्री में रिलेवेंट है, आप जा सकते हैं, ठीक है। और आईटीआई डिप्लोमा वालों के लिए आपका यहाँ पे ब्रांच, बहुत सारी ब्रांचेज एलिजिबल है। मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, ठीक है, कंप्यूटर साइंस है, इंस्ट्रूमेंटेशन है, और भी बहुत सारी ब्रांचेज यहाँ पे एलिजिबल रहने वाली है। आईटीआई में ट्रेड भी बहुत सारे एलिजिबल रहने वाले। वीडियो को पूरा देखना, ठीक है। अप्लाई करने का प्रोसेस भी यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो अब हम मैंने आपको पूरा का पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता दिया। अगर आप सूटेबल है तो ठीक है, अगर आप अप्लाई नहीं कर सकते तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी ब्रांच जरूर मेंशन करके जाएं, ठीक है, ताकि आपको जो अगली वीडियो मिले वो आपसे रिलेवेंट देखने को मिले। तो अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सएप ग्रुप या लिंक्डइन ज्वाइन नहीं किया तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करा दूंगा और डायरेक्टली वहां पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मैं वहां पे उन जॉब्स का अपडेट देता रहता हूँ जो कि अक्सर यूट्यूब से छूट जाती है। यूट्यूब पर सारी जॉब्स का अपडेट देना पॉसिबल नहीं है, तो आप अदर प्लेटफॉर्म जरूर से ज्वाइन करके रखें, ठीक है। तो अगर आपने हमारा जो दूसरा चैनल है जिसका नाम है Career Blaster है, सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेकआउट जरूर कर लेना। चैनल अगर पसंद आए तो अपने दोस्तों में शेयर कर देना, सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है। और कंटेंट पसंद आए तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर देना मेरे भाई। तो चलिए शुरू करते हैं।
जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, मैंने डायरेक्टली यहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड कर लिया है। पीडीएफ का लिंक, Apply Link, दोनों लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। डायरेक्टली आप वहाँ पे क्लिक करके आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, अच्छे से रीड आउट कर लेना और अप्लाई भी कर लेना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो वैकेंसी आ रखा है भारत डायनेमिक्स लिमिटेड की तरफ से, बीडीएल की तरफ से यहाँ पे वैकेंसी निकाला गया है। ऊपर कंपनी का ब्यौरा दे रखा है, डिफेंस मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर ये काम करता है, ठीक है। यहाँ पे बताया गया कि बीडीएल के अंदर यहाँ पे 80 पोस्ट यहाँ पे अप्रॉक्स रहने वाली है, जो कि आपकी कॉन्ट्रैक्ट आपके बेसिस पे रहेगी। जॉब लोकेशन की बात करें, हैदराबाद का जॉब लोकेशन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। दिल्ली का यहाँ पे जॉब लोकेशन आपको देखने को मिलेगा। ये सारे जॉब लोकेशन आपको यहाँ पे तेलंगाना स्टेट का आपका जॉब लोकेशन देखने को मिलेगा, विशाखापट्टनम आपका जॉब लोकेशन देखने को मिलेगा। ये सारे जॉब लोकेशन आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं जल्दी से यहाँ पे कि आपका पोजीशन क्या रहेगा, नंबर ऑफ पोजीशन क्या रहेगा उसके बारे में। तो यहाँ पे एक पूरा का पूरा चार्ट दे रखा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि मैंने यहाँ पे हाईलाइट कर रखा है। सबसे पहले यहाँ पे serial number, post, post code क्या दे रखा है, नंबर ऑफ पोस्ट क्या रहेगी, रिजर्वेशन क्या दे रखा है, प्लेस ऑफ पोस्टिंग तक यहाँ पे दे रखी है, ठीक है। अपर एज लिमिट यहाँ पे दे रखा है 2/5/2022 तक यहाँ पे काउंट होगा। और यहाँ पे मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे और एक्सपीरियंस क्या मांगा उसके बारे में बता रखा है। बेसिकली यहाँ पे जो आपने अप्रेंटिसशिप किया है उसको एज ए एक्सपीरियंस काउंट किया गया है। बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी, आपकी अप्रेंटिसशिप का फ़ायदा ज़रूर से ज़रूर उठाए, अपने दोस्तों में वीडियो को ज़रूर से ज़रूर शेयर करें। जो भी आपने अप्रेंटिसशिप कर रखा है उसको एक्सपीरियंस काउंट किया गया। मैं बार बार कहता हूँ कि अप्रेंटिसशिप जरूर करें, आपका एक साल बर्बाद नहीं होगा। कभी भी वैकेंसी निकलती है उसको एज ए एक्सपीरियंस काउंट किया जाएगा, आपके जो अप्रेंटिसशिप किया है उसको। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कैसे एज ए एक्सपीरियंस काउंट किया जाएगा। प्रोजेक्ट आप देख सकते हैं डिप्लोमा असिस्टेंट का वैकेंसी, इलेक्ट्रिकल के अंदर नंबर वैकेंसी 2 निकाली गई है, ठीक है। और यहाँ पे देख पा रहे हैं रिजर्वेशन यहाँ पे कोटा फिक्स कर दिया गया है, ठीक है। हैदराबाद तेलंगाना का लोकेशन आपको देखने को मिलेगा। Project diploma assistant tool and design का है। बाकी यहाँ पे एचआर का वैकेंसी है, प्रोजेक्ट असिस्टेंट फाइनेंस का वैकेंसी है, स्टोर कीपर का वैकेंसी है जिसमें ग्रेजुएशन वाले अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे बात कर लेते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स का वैकेंसी निकाला गया है, ठीक है। अपने को यहाँ पे स्टोर कीपर का भी वैकेंसी है और प्रोजेक्ट असिस्टेंट मैकेनिकल का वैकेंसी, इलेक्ट्रॉनिक्स का वैकेंसी, कंप्यूटर आपका साइंस का वैकेंसी, टूल एंड डिजाइन का वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आपको 36 देखने को यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। बात कर लेते हैं यहाँ पे कि टोटल नंबर वैकेंसी यहाँ पे दे रखी है। और यहाँ पे इलेक्ट्रो देख पा रहे हैं यहाँ पे प्रोजेक्ट ट्रेड असिस्टेंट का वैकेंसी जो कि आपका जिन्होंने आईटीआई के उनके लिए निकाला गया, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड मैकेनिक के लिए, पेंटर में कर रखा है, वेल्डर में कर रखा है, प्लम्बर में कर रखा है, स्टेनोग्राफर में कर रखा है, उनके लिए भी यहाँ पे निकाला गया। और भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटी देख पा रहे हैं। फिटर में अगर आपने आईटीआई किया है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में किया है, इलेक्ट्रीशियन में किया है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। Total number of vacancy ITI वालों के लिए 44 नंबर ऑफ वैकेंसी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। एज क्राइटेरिया की बात करें तो यहाँ पे 28 साल से लेके आपका यहाँ पे 28 साल आपका यहाँ पे एज क्राइटेरिया रखा गया फॉर ए जनरल कैंडिडेट, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। 18 साल से 28 साल रखा गया है। 2/5/2022 तक यहाँ पे काउंट होगा और एज रिलैक्सेशन बिल्कुल दिया जाएगा। एस सी एस टी कैटेगरी को 5 साल का, ओबीसी कैटेगरी को यहाँ पे 3 साल का एज रिलैक्सेशन यहाँ पे दिया जाने वाला है।
ठीक है, बात कर लेते हैं यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, जो कि यहाँ पे देख पा रहे हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। यहाँ पे डिप्लोमा असिस्टेंट मैकेनिक के लिए यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे तीन साल के आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक में आप इलेक्ट्रॉनिक्स में तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए, तो आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं। इलेक्ट्रिकल के अंदर आपका तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए, कंप्यूटर के अंदर आपके पास तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए। ठीक है, टूल डिज़ाइन के अंदर अगर आपने यहाँ पे कर रखा है, ठीक है, टूल डिज़ाइन का यहाँ पे इक्विवेलेंट आपके पास डिप्लोमा है तो आप यहाँ पे कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास मैकेनिकल का डिप्लोमा है तो भी आप यहाँ पे जा सकते हैं। फाइनेंस के अंदर कॉमर्स वालों के लिए वैकेंसी, एचआर के अंदर यहाँ पे जिन्होंने एमबीए कर रखा है या फिर जिनके पास डिग्री है बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का, वो यहाँ पे जा सकता है। बेसिकली बात कर लेते हैं अपने जो काम की वैकेंसी के बारे में, तो यहाँ पे आईटीआई वालों के लिए वैकेंसी निकाला गया है। तो अगर आपने आईटीआई किया है, कोई एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, यहाँ पे फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, बात कर लेते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो यहाँ पे मिनिमम एक साल का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, पोस्ट क्वालिफिकेशन आपके पास एक्सपीरियंस है तो ठीक है। ठीक है, जो भी आपने डिप्लोमा किया उसके बाद, या फिर अगर आपके पास अगर आपने जो अप्रेंटिसशिप किया है उसको एज ए एक्सपीरियंस काउंट होगा डीसीसीपी और डीसीपी पोस्ट के लिए। ठीक है, यहाँ पे एज ए एक्सपीरियंस काउंट होने वाला है। तो यहाँ पे सबसे बढ़िया बात ही मेरे को ये लगी कि आपने जो अप्रेंटिसशिप कर रखा है उसे उसे एज ए एक्सपीरियंस काउंट किया गया है। तो इसलिए बार बार कहता हूँ कि आप अप्रेंटिसशिप जरूर से करके रखें, ताकि जब भी वैकेंसी निकले एज ए एक्सपीरियंस उसको काउंट करवा सके। उससे क्या होता है, अप्रेंटिसशिप करने से जो आपके जो आपका एजुकेशन के अंदर गैप होता है वो नहीं आता। नहीं तो अगर आप एक साल अप्रेंटिसशिप नहीं करोगे तो एजुकेशन के अंदर गैप आ जाएगा। तो इस चीज़ का आपको ख्याल रखना है, अप्रेंटिसशिप जरूर से ज़रूर कर लेना है। यहाँ पे आपका इनिशियली जो आपका कॉन्ट्रैक्ट चलेगा एक साल, फर्दर उसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा आपकी परफॉर्मेंस के बेसिस पे चार साल तक। तो टोटल नंबर ऑफ आपका जो रहेगा कॉन्ट्रैक्ट वो चार साल तक आपका चलने वाला है। सैलरी की बात करें फॉर यहाँ पे जो आपका जिन्होंने डिप्लोमा किया और डिग्री कर रखा उनके लिए, तो एक साल आपका इंडक्शन एंट्री लेवल रहेगा, उसमें आपका सैलरी रहेगा पच्चीस हज़ार, सेकंड ईयर आपका रहेगा छब्बीस हज़ार रुपये, थर्ड ईयर आपका रहेगा अट्ठाईस हज़ार रुपये, फोर्थ ईयर आपका रहेगा अप्रॉक्स तीस हज़ार रुपये आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और जिन्होंने आईटीआई किया है उनके लिए वैकेंसी मैं आपको बता रहा हूँ, जो आपका सैलरी रहेगा फर्स्ट ईयर आपका रहेगा तेईस हज़ार, सेकंड ईयर आपका चौबीस हज़ार, थर्ड ईयर आपका रहेगा छब्बीस हज़ार, फोर्थ ईयर आपका रहेगा सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये आपका सैलरी आपको देखने को मिलने वाला है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पे जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो आपका यहाँ पे आपका सीबीटी एग्जाम होगा, 75 मार्क्स का आपका यहाँ पे एग्जाम होने वाला है। प्लस यहाँ पे जो आपका रिलेवेंट पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस रहेगा उसके यहाँ पे 10 मार्क्स मिलेंगे। अगर आपको एक साल का एक्सपीरियंस है तो तीन मार्क्स, दो साल का है तो छः मार्क्स, तीन साल का है तो आपको 10 मार्क्स मिलने वाला है। और 15 मार्क्स का आपका यहाँ पे इंटरव्यू होने वाला है। टोटल यहाँ पे 100 मार्क्स पे बेसिकली मेरिट आपका यहाँ पे बनने वाला है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे रहेगी। और अगर आपको कुछ डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। यहाँ पे देख पा रहे हैं अप्लाई कैसे करना है। यहाँ पे जो एप्लीकेशन फीस रखा गया है दो सौ रुपये आपको यहाँ पे एसबीआई के थ्रू यहाँ पे आपको पेमेंट करना पड़ेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं।
और बात कर लेते हैं यहाँ पे कि जो S C S T P W D ex serviceman candidate है उनको यहाँ पे पेमेंट नहीं करना है, उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे रहने वाला है, ठीक है। बाकी एज रिलैक्सेशन मैंने आपको बता दिया कि एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पे आपको दिया जाएगा, ठीक है। ऑनलाइन माध्यम से आपको यहाँ पे फॉर्म को फिल करना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, डायरेक्टली आप वहाँ पे क्लिक करके आप फॉर्म को भर सकते हैं। सिंपल सा प्रोसेस रहने वाला है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इसका लास्ट डेट रहेगा चार छः दो हज़ार बाईस इसका लास्ट डेट रहने वाला है। चौदह तारीख से स्टार्ट हो चुका है और चार छः दो हज़ार बाईस इसका लास्ट डेट आपको देखने को मिलेगा। कुछ डाउट है, कुछ भी आपको पूछना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट में यहाँ पे बता रखा है कि आपको यहाँ पे ये सारी चीज़ें जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कुछ डाउट है, कुछ भी पूछना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है। एंड कमेंट करके ये जरूर बताना कि आपकी ब्रांच कौन सी है, आपका ट्रेड कौन सा है, ताकि वो जॉब आपके लिए हम ला सके और आने वाले जो जॉब अपडेट है उससे रिलेवेंट हो, आप सभी को फ़ायदा हो। तो मेरे भाई ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।